बावन परसेंट आबादी को सत्ताईस परसेंट आरक्षण देने की घोषणा vp singh करते हैं।
हम्म।
जिन्हें लगता था कि vp singh उस सवर्ण समुदाय के बीच से आते हैं, एक नया भारत जो बनेगा उसमें ये राजा एक फकीर की तरह उभर कर आया है जो देश की तकदीर बदलेगा।
हम्म।
और नारा बदल गया, राजा नहीं रंक है, देश का कलंक है।
हम्म।
क्या मंडल कमीशन लागू करना संविधान विरोधी कदम था? लोग vp singh के घर पहुंचते हैं और vp singh को पता चलता है कि लोग आ रहे हैं, सारे लोग आ रहे हैं, प्रमुख नेता आ रहे हैं और ये मुझे प्रधानमंत्री बनने के लिए दबाव डालेंगे।
हम्म।
vp singh कहते हैं मुझे बहुत जरूरी काम है, मैं बस तुरंत आता हूं।
हम्म।
और दिल्ली के रिंग रोड पर पूरे दिन अपनी गाड़ी घुमाते रहते हैं और वो लोग फिर वापस निराश होकर चले जाते हैं।
गाड़ी घुमाते रहे। हम्म।
vp singh क्यों नहीं उसका लाभ उठाए?
हम्म।
नायक बनकर उभरे थे vp singh, और वही नायक, जाति कितनी बड़ी चीज होती है कि vp singh जब मरे ना, उस दिन भी उनको गालियां दी उन्हीं सवर्णों ने जो आज भी ये कहते हैं कि जिस दिन कोई व्यक्ति मरे उस दिन उसके खिलाफ कुछ नहीं बोलना चाहिए।
हम्म। कुछ ना लिखें।
और vp singh को कभी इस देश के सवर्णों ने और खासकर ठाकुरों ने, जो जिस, जिस तबके से वो, जिस जाति से आते थे, वो लोग कभी उन्हें अपना नेता एक्सेप्ट नहीं किए।
जिस जाति से वो आते थे। हम्म। हम्म।
और सब हर, हर जगह हेडलाइन भी यही चलती है, vp singh ने कुर्सी बचाने के लिए पिछड़ों को गोलबंद कर दिया। सवर्णों की गोलबंदी कभी इस देश की मीडिया को नहीं दिखी कि आप भी दरअसल vp singh को उतना नहीं तवज्जो देते जितना आपको देना चाहिए।
हम्म। हम्म।
और हर सवर्ण बुरा हो, इससे तो फिर vp singh आपको दूसरे खेमे में नजर आएंगे।
बिल्कुल।
vp singh ने लाल किले के प्राचीर से कहा था, इस देश की आधी आबादी के नौजवानों के भीतर एक गुस्सा पनप रहा है, क्योंकि आपने उनका हक मारा है, आपने उन्हें जगह नहीं दी है।
हम्म। हम्म।
अगर वो गुस्से को हम रोके तो वो एक दिन ज्वालामुखी बनकर फूटेगा।
हम्म। उनको समझाएंगे कि भाई अपने नायकों को पहचानो, उस एजेंडे में मत फंसो।
और ईडब्ल्यूएस में कितने ठाकुर को नौकरी मिल रही है?
हाँ। <laughs>
सारा ईडब्ल्यूएस में तो मुखस से जाए तो वही वाले लोग आ रहे हैं।
बिल्कुल। हम्म।
ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ और संन्यास, सौ साल तो उनको जीना था।
हम्म।
वो आपको क्या लिखा, बरस अठारह छत्री जिए आगे जीवन को दिक्का, और आप लेके तलवार खड़े हो गए।
हम्म। लड़ मरो कट मरो।
यही सबके साथ हुआ।
<laughs> हाँ।
तो एक बार जरा vp singh को पढ़ो भाई, एक बार जरा अपने लोगों को जानो।
हम्म। हम्म।
भारत के संविधान लागू होने के बाद एकमात्र घटना है मंडल कमीशन का लागू होना, जिसने भारत को बदल कर रख दिया।
हम्म। हम्म।
इस भारत को, आजाद भारत को अगर दो हिस्सों में पढ़ा जाएगा तो मंडल के पूर्व का भारत अलग होगा, मंडल के बाद का भारत अलग होगा।
हम्म। अलग होगा।
इसका काम किया vp singh ने, इसलिए वो रंक नहीं, वो फकीर है और वही वाकई देश की तकदीर बदला।
राजा नहीं फकीर है, देश की तकदीर है। जिस आदमी के लिए कभी ये नारा लगता था, कुछ वक्त बाद उसके लिए एक नया नारा ईजाद किया गया, राजा नहीं रंक है, देश का कलंक है।
ये नारों के बीच में एक व्यक्ति का पूरा व्यक्तित्व, पूरी उनके कार्यकाल को और पूरे उनके योगदान को समेटा जा सकता है। मैं बात कर रहा हूं vp singh यानी Vishwanath Pratap Singh की, जो भारत के प्रधानमंत्री रहे और मंडल कमीशन की सिफारिशें लागू करने के कारण उनको खास तौर पर याद किया जाता है। उनके व्यक्तित्व का क्या महत्व है, क्या उन्होंने भारत में सामाजिक न्याय की लड़ाई में योगदान दिया और किस तरह उनके समाज ने उनको नकार दिया और उनके खिलाफ इस तरह के नारे लगाए, उस पर हम बात करेंगे। मेरे साथ जाने माने विचारक लेखक Dr Laxman Yadav हैं। डॉक्टर साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
बहुत शुक्रिया सुमित जी।
तो vp singh साहब का जन्मदिन है और मुझे लगा कि चूंकि आप सामाजिक न्याय की पाठशाला चलाते हैं और आपका यूट्यूब चैनल बहुत पॉपुलर है, आपको सुनते हैं लोग और इस पर आपने वीडियो भी बनाए हैं पहले, तो इसीलिए मैंने आपको चुना कि vp singh के बारे में जिन नारों का मैं जिक्र कर रहा हूँ कि एक वक्त पर कहा जाता था कि वो देश की तकदीर हैं और फिर कहा गया कि वो कलंक हैं, इनको कैसे देखते हैं?
हम्म। अ, बहुत शुक्रिया सुमित जी इस बहुत ज़रूरी विषय पर बात करने के लिए, क्योंकि अमूमन दोनों तरह के लोगों ने vp singh को नकार दिया। अ, पहले तो उन लोगों ने नकारा जिनके अपने बीच के वो थे।
हम्म।
अ, मुझे याद आता है कि जब हमने इतिहास पढ़ा, देखा, जाना, राजीव गांधी एक मिस्टर क्लीन की इमेज के साथ उभरते हैं। 84 में उनको अप्रत्याशित बहुमत मिलता है, काम भी करते हैं, कुछ कुछ अच्छे काम करते हैं, और 89 तक आते आते राजीव गांधी को लेकर के, उनके मिस्टर क्लीन की छवि को लेकर के एक प्रश्न चिन्ह जो उठता है वो उन्हीं के मंत्री के द्वारा उठता है।
हम्म। हम्म।
उन्हीं का अपने कैबिनेट का मंत्री एक डायरी लेकर पूरे देश में घूमना शुरू करता है कि इस डायरी में बोफोर्स मामले के तमाम साजिशकर्ता, इसमें शामिल लोग जिन्होंने बहुत बड़ा भ्रष्टाचार किया, हालांकि कोई बहुत बड़ा भ्रष्टाचार नहीं था, लेकिन उस भ्रष्टाचार के खिलाफ एक नई उम्मीद जगाने वाले चेहरे के रूप में vp singh उभरते हैं।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। और बोफोर्स में सीधे प्रधानमंत्री के ऊपर आरोप लगा था, तो वो हाँ, उन्हीं की कैबिनेट के एक मंत्री के, तो बहुत बड़ी बात थी।
अपने ही, हाँ, अपनी सरकार कैबिनेट के। और ये जो नारा जहां से आपने शुरू किया, बहुत शानदार शुरुआत की, ये नारा इसलिए भी जरूरी है कि वो नारा उसी दौर में लगा जब vp singh पूरे देश में घूम घूम करके ये बताते थे कि इस डायरी में सारे लोगों का कल कच्चा चिट्ठा मेरे पास है, मैं बदलूंगा, मैं आपके तकदीर बदलूंगा, और इसलिए वो नारा बना।
हम्म। हम्म। हम्म।
निश्चित रूप से वो नारा बनाने वाले लोग कौन लोग थे?
हम्म।
जिन्हें लगता था कि vp singh उनकी जाति के हैं, जिन्हें लगता था कि vp singh उस सवर्ण समुदाय के बीच से आते हैं, एक नया भारत जो बनेगा उसमें ये राजा एक फकीर की तरह उभर कर आया है जो देश की तकदीर बदलेगा।
हम्म। हम्म।
एक बड़ा प्यारा सा नारा बनाया, राजा नहीं फकीर है, देश की तकदीर है।
और ऐसा हुआ भी। संयुक्त मोर्चा की सरकार बनती है, vp singh इस देश के प्रधानमंत्री बनते हैं।
जी।
और vp singh प्रधानमंत्री बनने के बाद 7 अगस्त 1990 को एक काम करते हैं। हालांकि उसके पहले वो 1990 में आ, मार्च के महीने तक आते आते घोषणा कर चुके होते हैं कि बाबा साहब की जयंती पर 14 अप्रैल को छुट्टी भी होगी, राष्ट्रीय अवकाश होगा, और उससे बड़ी बात कि बाबा साहब को भारत रत्न दिया जाएगा।
हम्म। भारत रत्न दिया जाएगा।
सोशल जस्टिस कमेटी का रिफॉर्म करते हैं, जिसमें मधु दंडवते, शरद यादव, रामविलास पासवान, तमाम सोशलिस्ट लोग उस सोशल जस्टिस कमेटी में होते हैं, जो लोग एक रिकमेंडेशन देते हैं कि right to work, right to food, right to health, right to education, ये सब अब हमें लागू करना होगा इस देश को अगर बेहतर बनाना है तो, क्योंकि उसके पहले ये सारी बातें जुमलों में, किताबों में हुआ करती थी।
हम्म। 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 हम्म।
वो vp singh जो इस तरह के कदमों से एक शानदार काम करते हुए नजर आते हैं, वही vp singh 7 अगस्त 1990 को एक घोषणा करते हैं कि इस देश में मंडल कमीशन की एक सिफारिश लागू की जाएगी, सरकारी नौकरियों में आरक्षण।
हम्म। हम्म। जी।
बावन परसेंट आबादी को 27 परसेंट आरक्षण देने की घोषणा vp singh करते हैं।
हम्म। हम्म।
vp singh ने यह घोषणा की तो उसका एक विमर्श पूरे पब्लिक डिस्कोर्स में यह किया गया कि भाई vp singh तो सरकार बचाने के लिए ऐसा करते हैं, क्योंकि देवीलाल उधर नाराज हो गए थे, बहुत सारी वीडियोस बने।
हम्म। हम्म। ये पूरा नैरेटिव है। आप आप कुछ गूगल पे सर्च करेंगे उनके बारे में तो आपको यही सबसे पहले सूचना मिलेगी कि उनकी सरकार गिरने वाली थी क्योंकि एक ऐसा माहौल बन गया था और उसको बचाने के लिए उन्होंने ऐसा कर दिया, जबकि ऐसा नहीं है।
हाँ, यही मिलेगा। हाँ सर, और वो बचाने के लिए, पिछड़ों को वोट बैंक देने के लिए।
सच क्या है?
मैं सच ये कह रहा हूं कि अगर ऐसा होता, दो ही मैं मेरे पास उदाहरण है, अगर ऐसा होता, और यह बात तब सही मानी जाती जब संयुक्त मोर्चा के गठबंधन के घोषणा पत्र में मंडल कमीशन के लागू करने की सिफारिश न होती तो।
हम्म। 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 मतलब उन्होंने पहले ही मैनिफेस्टो में जारी था।
आपने मैनिफेस्टो में जारी किया है और यह वादा किया है कि अगर हम आते हैं तो मंडल कमीशन की सिफारिशें लागू करेंगे, वो किया तो सरकार बचाने का सवाल क्या, टाइमिंग को लेकर सवाल हो सकता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
चलो मान लिया आपके तर्क को कि vp singh ने प्रधानमंत्री बने रहने के लिए या आगे भविष्य में राजनीति में प्रमुख बने रहने के लिए पिछड़े वर्ग के लोगों को गोलबंद करने के लिए एक नैरेटिव चल दिया, क्योंकि कमंडल चलने लगा, कमंडल का चीजें हो रही थी।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन उसके बाद दो मौके ऐसे आए जब vp singh को प्रधानमंत्री बनाने के लिए समाजवादी, बहुजन, प्रोग्रेसिव तमाम लोग उनके घर जाते हैं।
हम्म। हम्म।
1996 में और 1997 या 8 का वाकया है।
हम्म।
दोनों बार vp singh मना कर देते हैं कि मैं भारत का प्रधानमंत्री नहीं बनूंगा।
हम्म।
अगर उस व्यक्ति को वाकई राजनीति में अमर होना होता तो वो दो काम करता, अपने इतने बड़े कदम का भुनाने का जो भी मौका होता उसे छोड़ता नहीं, वो फिर से भारत का प्रधानमंत्री बनता वो लोग, वाकया क्या है, छोटा सा किस्सा सुनाता हूँ।
हम्म। हम्म।
लोग vp singh के घर पहुँचते हैं और vp singh को पता चलता है कि लोग आ रहे हैं, सारे लोग आ रहे हैं, प्रमुख नेता आ रहे हैं और ये मुझे प्रधानमंत्री बनने के लिए दबाव डालेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
vp singh कहते हैं मुझे बहुत जरूरी काम है, मैं बस तुरंत आता हूँ।
हम्म।
और दिल्ली के रिंग रोड पर पूरे दिन अपनी गाड़ी घुमाते रहते हैं और वो लोग फिर वापस निराश होकर चले जाते हैं।
गाड़ी घुमाते रहे। हम्म। हम्म।
vp singh क्यों नहीं उसका लाभ उठाए? vp singh क्यों नहीं लाभ उठाए जब देवगौड़ा बने और इंद्र कुमार गुजराल बने दोनों बार?
हम्म।
एक तो ये बात है। दूसरी बात, vp singh ने किया क्या था पता है? ये नारा बदला क्यों? क्योंकि मंडल बनाम कमंडल की लड़ाई में जो कमंडल लेकर के लोग आ गए सड़कों पर, उसके इतर भी एक बहुत बड़ी आबादी इस देश के सवर्णों की ऐसी थी जो संघी नहीं थी, लेकिन वो अपने सवर्ण वर्चस्व को बनाए रखने के लिए बहुत कुछ करना चाहती थी।
जी। हम्म। हम्म।
vp singh ने उस वर्चस्व को ध्वस्त किया। vp singh ने एक भारत के अधूरे, मैं कहता हूं भारत का संविधान लागू हुआ तो सब कुछ नहीं बदल गया, ये बात तो बाबा साहब ही लिख गए। अरे भाई ये कागज का पुलिंदा है, लागू करने वाले ठीक ना हुए, सामाजिक न्याय और सामाजिक और आर्थिक गैर बराबरी ठीक नहीं हुई तो राजनीतिक बराबरी का कोई मतलब नहीं।
बिल्कुल। हम्म। कोई मतलब नहीं।
जो चेतावनी बाबा साहब दे गए थे वो चेतावनी यही थी कि संविधान लागू कहाँ है।
हम्म। हम्म।
मंडल कमीशन जब आया ना तो संविधान असल में संविधान का एक बहुत बड़ा हिस्सा वाकई जमीन पर लागू हुआ और यह उस सवर्ण वर्चस्व के खिलाफ था, वो जो कब्जे की राजनीति थी उसके खिलाफ था।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
और नारा बदल गया, राजा नहीं रंक है, देश का कलंक है।
हम्म।
क्या मंडल कमीशन लागू करना संविधान विरोधी कदम था? क्या मंडल कमीशन लागू करना इस देश के खिलाफ काम था? क्या मंडल कमीशन लागू करना इस देश के आगे ले जाने में बाधक काम था? फिर वो देश का कलंक कैसे हो गया भाई?
हम्म।
इसलिए एक बात सोचना चाहिए, जो लोग राजा नहीं फकीर है बोले थे, जो अपनी जाति का मसीहा बोलते थे, raja manda के नाम से माने जाते थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री भी रहे vp singh, और उसके बाद उन्होंने बहुत सारे ऐसे काम किए जिसको लेकर के उन्हें लोग बहुत पसंद करते थे।
जी। हम्म।
नायक बनकर उभरे थे vp singh, और वही नायक, जाति कितनी बड़ी चीज होती है कि vp singh जब मरे ना, उस दिन भी उनको गालियां दी उन्हीं सवर्णों ने, जो आज भी ये कहते हैं कि जिस दिन कोई व्यक्ति मरे उस दिन उसके खिलाफ कुछ नहीं बोलना चाहिए।
हम्म। हम्म। कुछ ना लिखें। जब आजकल कुछ ऐसा मौका होता है जब हम उनके पुराने कर्मों के बारे में जिक्र करते हैं तो ये नसीहत मिलती है कि अ, अरे यार आज तो उनकी मौत हुई है तो इसके बारे में कुछ मत लिखो, लेकिन इस केस में ये लागू नहीं होता कि डबल स्टैंडर्ड देखिए आप।
बिल्कुल उन्हीं लोगों ने जो उनको कल का नायक मानते थे, मसीहा मानते थे, क्या-क्या बोलते थे, उस दिन गालियां, अखबारों में लेख vp singh के खिलाफ।
हम्म। हम्म। हम्म।
और vp singh को कभी इस देश के सवर्णों ने और खासकर ठाकुरों ने, जो जिस, जिस तबके से वह, जिस जाति से आते थे, वो लोग कभी उन्हें अपना नेता एक्सेप्ट नहीं किए।
जिस जाति से वो आते थे। हम्म। हम्म।
vp singh का क्या गुनाह था भाई? और आज तो बहुत सारे लोग कह रहे हैं, मंडल की बात करते हैं, उस समुदाय से आए हुए भी।
हम्म। तो ये ये इसको मैं थोड़ा ऐसे भी देख रहा हूँ डॉक्टर साहब कि एक नैरेटिव जब बनता है, किसी की छवियां गढ़ी कैसे जाती हैं, उसमें जो प्रचार प्रसार होता है, मीडिया होता है, वो किसी की छवि को गढ़ता है कि वो कैसे हैं। और हम उस दौर के अखबारों को जब कभी स्टडी करते हैं, मैंने मंडल कमीशन पे डॉक्यूमेंट्री बनाई, आपकी भी बाइट ली, तो उसमें हमने वो स्टडी किया तो हम देखते हैं कि अखबार मीडिया हमेशा ये प्रचारित कर रहा था कि पूरा देश जल रहा है और हर तरफ लोग सड़कों पर हैं, जबकि बहुत चुनिंदा सवर्ण लोग जो हैं वो विरोध प्रदर्शन कर रहे थे।
हाँ। हम्म।
जैसे हम मीडिया में आप देखते हैं कि कुछ भी ज़रा सा होता है वो उसको बड़ा चढ़ा के दे देते हैं, लेकिन भारत बंद जैसे दो अप्रैल के बड़े आंदोलन को वो फ्लॉप कह देते हैं।
हम्म।
तो इस प्रचार प्रसार ने उनकी छवि को कितना बदनाम किया, इसको कैसे देखते हैं आप?
ये बात आपने बिल्कुल सही सवाल में ही क्लियर कर दी, मैं उसे दोहरा करके और अपने व्यूवर्स को क्लियर कर देता हूँ। किसानों का आंदोलन हो, बहुत बड़ा आंदोलन हो, फिर भी मीडिया कहेगा कि वो तो फेल है।
हम्म। फेल हो गया।
अग्निवीर के नाम पर पूरे देश में नौजवान सड़कों पर उतर गए, आत्महत्या तक कर ली नौजवानों ने।
हम्म। हम्म।
कितना बड़ा आंदोलन, नहीं साहब फेल है। और उनका छोटा मोटा कोई आंदोलन जैसे रथ यात्रा। अब इस इस वाले सवाल पर, इसलिए हमारे दर्शकों को भी थोड़ा सजग रहना चाहिए कि आप मीडिया की नज़र या उनकी मीडिया की नज़र, उनकी आंख से मत देखिए, आप अपनी आंख से देखिए।
हम्म। हम्म।
अब ये वाकया है, मैं थोड़ा सा फ्लैशबैक में ले जाना चाहूँगा और खुद vp singh के रेफरेंस से ही बात करता हूँ, अपनी बात छोड़ देता हूँ।
हम्म।
बहुत सारे किस्से हैं, चूंकि बात बहुत लंबी हो जाएगी।
जी।
vp singh अपने एक टीवी इंटरव्यू में, जो मुझे लगता है कि मंडल लागू होने के तकरीबन एक दशक के बाद का टीवी इंटरव्यू है, लगभग एक दशक के आसपास की बात होगी।
हम्म। हम्म।
vp singh से वो जो एंकर होता है वो पूछता है कि भाई ये तो बड़ा विवाद हो गया और सब हर हर जगह हेडलाइन भी यही चलती है, vp singh ने कुर्सी बचाने के लिए पिछड़ों को गोलबंद कर दिया, vp singh ने कुर्सी बचाने के लिए पिछड़ों की राजनीति को हवा दे दी।
हम्म। हम्म।
अरे भाई ये सब कौन सी भाषा है?
हम्म।
ये वो हवा दे दी और गोलबंद कर दिया। सवर्णों की गोलबंदी कभी इस देश की मीडिया को नहीं दिखी।
हम्म।
हर जगह सवर्ण बैठे रहे और उनको वोट बैंक, ब्यूरोक्रेसी में वो, नेतागिरी में वो, प्रोफेसर में वो, सारे तो वही लोग हैं। मेरी आरटीआई कह रही है कि 99% प्रोफेसर सवर्ण आज तक हैं, और तब क्या हालत रही होगी?
बिल्कुल।
तो वो गोलबंदी नहीं दिखी।
हम्म।
नंबर एक बात, बहुत अपमानित किया, बहुत बदनाम किया। राम मंदिर रथ यात्रा लेकर कोई निकला तो उसके लिए कोई नहीं कहा कि ये सवर्णों की गोलबंदी है, या हर पहिया लहूलुहान रहा, रोका लालू प्रसाद यादव ने।
हम्म, जिसने कत्लेआम मचा दिया देश में। हम्म। वो खलनायक नहीं है।
लालू प्रसाद खलनायक हैं, लालू प्रसाद सबसे बड़े चोर हो गए और जेल में हैं, बाकी इस देश में कोई भ्रष्टाचार नहीं किया।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये एक विमर्श है। इसलिए और हमारे बहुजन नायकों के दो काम किया, या तो इग्नोर किया, और इग्नोर नहीं कर सकते थे तो उन्हें बदनाम किया, खांचे में बनाया।
हम्म। हम्म।
डॉक्टर अंबेडकर को इग्नोर नहीं कर सकते थे तो दलितों का नेता बनाया।
हम्म।
ज्योतिबा फूले को इग्नोर नहीं कर सकते थे, बहुत तक किया भी, लेकिन थोड़ा बहुत बनाया तो कहा हाँ भाई थोड़ा समाज सुधारक थे।
हम्म।
कबीर को इग्नोर नहीं कर सकते हैं तो कहते हैं कबीर एक बड़े अच्छे समाज सुधारक थे। अरे भाई समाज सुधार छोड़ो, वो एक दार्शनिक है, वो एक विचारक है।
हम्म। बिल्कुल।
इसलिए vp singh को लेकर के जब ये बात होती है या किसी को लेकर के भी होती है तो हम बहुजनों से भी एक अपील करेंगे कि आप भी दरअसल vp singh को उतना नहीं तवज्जो देते जितना आपको देना चाहिए।
हम्म।
और हर सवर्ण बुरा हो, इससे तो फिर vp singh आपको दूसरे खेमे में नजर आएंगे।
बिल्कुल, बिल्कुल।
राहुल सांकृत्यायन आपके नहीं होंगे, भगत सिंह आपके नहीं होंगे, लोहिया आपके नहीं होंगे, जबकि बहुत सारे लोग वो सामाजिक न्याय में विचार से साथ हैं।
हम्म। हम्म।
और यही उल्टा दूसरी तरफ ये भी है कि आपके बहुत सारे बहुजन लोग जाति के दूसरे खेमे में बैठ करके और आपके हकों के खिलाफ हैं।
<laughs> हम्म।
तो थोड़ा सा मेरा सुझाव ये भी रहेगा। अब लौटते हैं उस किस्से पर। मंडल लागू कर दिया।
हम्म।
vp singh खुद उस इंटरव्यू में बोलते हैं कि मेरे पास लोग आए, अखबारों में यही अरुण नेहरू थे और तमाम बड़े-बड़े लोग, So called secular progressive liberal, जो संघ में नहीं थे, बीजेपी में नहीं थे, थे मध्यमार्गी या वामपंथी रुझान की तरफ, लेकिन वो कहने लगे कि भाई इससे तो देश बर्बाद हो जाएगा।
हम्म। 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 हम्म।
बड़े-बड़े लेख लिखे जाने लगे, अरुण शौरी से लेकर के तमाम लोगों के अखबारों की टाइटल हेडलाइन आने लगी कि भाई ये तो इस देश में मेरिट विनाश हो गया है, पूरा देश जल रहा है, सड़कों पर भारत के युवा नौजवान सड़कों पर आ गए हैं।
बिल्कुल। हम्म।
तो vp singh उस इंटरव्यू में बोलते हैं कि जब लोग मेरे पास आए और ओबीसी लड़के आए और वो उन अखबारों की कतरने, वो सारी बातें दिखा करके हमसे उदास होकर एक बात पूछते हैं कि साहब इसमें लिखा हुआ है कि पूरा देश जल रहा है, देश का नौजवान सड़कों पर है, क्या हम इस देश के नौजवान नहीं हैं?
हम्म। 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 हम्म।
हम तो स्वागत कर रहे हैं साहब, क्योंकि हमारे हक में फैसला, हम आधी आबादी हैं इस देश में।
और उनकी संख्या भी ज्यादा है। हम्म।
बावन परसेंट तो मंडल कमीशन इकतीस की जनगणना पर कर रहा है।
हम्म।
ये ओबीसी प्रधानमंत्री अब तो जाति जनगणना की भी बात नहीं करते, लेकिन वो जाति जनगणना इकतीस की और वो बोल रही है बावन परसेंट, आधी आबादी इस देश को ओबीसी नौजवानों की समर्थन में, समर्थन में।
हम्म। हम्म। जो मंडल कमीशन की सिफारिश का स्वागत कर रही है। हम्म।
तो उन्होंने कहा, vp singh ने उस इंटरव्यू में कहा कि वो नौजवान बोले कि साहब ये कौन सा देश है, इसमें हम नहीं है क्या, इस मीडिया को हम नजर नहीं आ रहे हैं क्या, आप कहें तो जवाब दें इनका।
हम्म।
तो मैंने उन्हें रोका, vp singh कहते हैं मैंने उन्हें रोका कि मुझे जो करना था मैंने कर दिया, तुम जवाब मत दो।
हम्म। हम्म।
देश जल रहा है। अरे थोड़े से सवर्ण लोग थे, दिल्ली यूनिवर्सिटी में लड़कियां नारा निकाली, एक किताब है, हम लोग गंभीर बातचीत कर रहे हैं इसलिए दर्शकों को भी रेफरेंस में ये बात देनी चाहिए।
हम्म।
जेंडरिंग कास्ट नाम से उमा चक्रवर्ती किताब लिखती हैं और वो कहती हैं कि दिल्ली विश्वविद्यालय की लड़कियाँ सो कॉल्ड बहुत बड़े बड़े कॉलेज जिनका बहुत नाम है, वो लड़कियाँ तख्ती लेकर के दिल्ली की सड़कों पर उतर गईं, हमें बेरोजगार पति नहीं चाहिए।
हम्म। हम्म। नहीं चाहिए, वो बड़ा फेमस किस्सा।
ये जो विमर्श है जेंडर एंड कास्ट का, ये जो तालमेल है, और
हम्म हम्म। हम्म। और इसमें सारी प्रगतिशीलता ध्वस्त हो जाती है।
अरे भाई मेरिट का सवाल, सब कुछ सवाल खत्म।
हाँ, खत्म।
और इस देश के विश्वविद्यालयों में ये बात हुई, एम्स अड्डा बन गया, दिल्ली विश्वविद्यालय में क्रांति चौक बनाया इन लोगों ने, मंडल के विरोध में आंदोलन हुए, क्या क्या नहीं हुआ।
हम्म। हम्म। हम्म क्या क्या नहीं हुआ।
उस समय vp singh याद करते हैं, और उसके बाद मैं vp singh को याद करते हुए 15 अगस्त 1990 का वो भाषण याद करना चाहता हूँ।
हम्म। हम्म।
vp singh ने लाल किले के प्राचीर से कहा था, इस देश की आधी आबादी के नौजवानों के भीतर एक गुस्सा पनप रहा है, क्योंकि आपने उनका हक मारा है, आपने उन्हें जगह नहीं दी है।
हम्म। हम्म।
अगर वो गुस्से को हम रोके तो वो एक दिन ज्वालामुखी बनकर फूटेगा।
हम्म।
गरीब का आंसू, आप वाक्य सुनिए।
हम्म।
vp singh कविताएं लिखते थे बहुत प्यारी प्यारी।
हम्म।
vp singh एक एक मतलब आप आज भी vp singh को याद करेंगे तो आपको लगेगा ठीक है, थोड़ा बहुत vp singh से मैं भी असहमत हो लेता हूँ, वो इमरजेंसी के समय वाले vp singh और तमाम चीज़ें, लेकिन vp singh का जो कवि हृदय था, जो संवेदनशील हृदय था, वो लाल किले की प्राचीर से कहता है कि गरीब के आंख में जो आंसू है वो जब तक आंख में है तब तक आंसू है, अगर वो निकला तो अंगार बनता है, वो सूख गया तो ज्वालामुखी बनता है।
हम्म। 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 हम्म।
मैंने इस राजनीति के व्याकरण को बदल दिया है। एक ऐसे बच्चे का अब जन्म हो गया है जिसे वापस मां के पेट में नहीं डाला जा सकता।
नहीं भेजा जा सकता।
ये जो राजनीति का व्याकरण बदलना है ना, vp singh ने कभी जीवन में माफी नहीं मांगी, कितनी गालियां सुनी, अपमानित किए, जीवन के आखिरी लम्हे तक vp singh आज भी गाली देते।
हम्म। हम्म। और आज भी गालियां देते हैं। हम्म।
vp singh को कौन याद करता है?
हम्म।
vp singh को हम और आप जैसे लोग थोड़े बहुत याद कर रहे हैं, जिसके लिए vp singh vp singh हैं।
हम्म। हम्म।
और इसलिए मैं पूरे उस आपके सवाल का जवाब देते हुए उस मीडिया की बात अगर मानी जाए, उस विमर्श की बात मानी जाए कि vp singh खलनायक हैं, कैसे खलनायक?
हम्म।
ऐसे तो डॉक्टर अंबेडकर भी खलनायक है भाई, ज्योतिबा फूले भी तुम्हारे लिए खलनायक है, तुम्हारे लिए कबीर खलनायक है, बुद्ध खलनायक है, तुम्हारे लिए जो खलनायक है ना, ये ठीक बात है कि तुम्हारे लिए खलनायक है क्योंकि वो हमारे लिए नायक है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। और ये ये जो गढ़ने की जो कहें कि उनके पास शक्ति है, प्रोपेगेंडा मशीन उनके पास है, तो आसानी से वो उसका प्रचार प्रसार भी कर लेते हैं। ईडब्ल्यूएस आरक्षण जब पास हुआ संसद में, आप देखें कि 48 घंटे में बिल पास हो गए, बिना बहस के, बिना डेटा के राष्ट्रपति ने साइन कर दिए, पास हो गया।
हाँ।
जब वो फाइनल वोटिंग हुई, काउंटिंग हुई, तो मैं उस समय इंडिया न्यूज़ में था, तो हमारे न्यूज़ रूम में बाकायदा पूरा स्टाफ खड़ा होकर तालियां बजा रहा था कि बहुत अच्छा काम हो गया, गरीबों को कहें सवर्णों को, क्योंकि उसमें बाकी किसी को आरक्षण मिलता नहीं है, आरक्षण मिल गया और तालियां बजाई गई।
हम्म।
क्योंकि मैं इकलौता दलित पत्रकार था, तो मैं वहाँ खड़ा होकर देख रहा था कि क्या तमाशा चल रहा है। तो ये ये जिक्र मैं इसलिए कर रहा हूँ ताकि ये दर्शक ये समझ सकें कि मीडिया कैसे आपका नैरेटिव बना देता है, आपको अपने ही लोगों के खिलाफ खड़ा कर देता है, दुश्मन बना देता है और अपने मुद्दों को कितनी आ, कहें कि शातिर तरीके से उसको आ, साबित कर देता है। बहरहाल आगे बढ़ते हैं, सवाल मैं आपसे लूँ कि वो जो दौर था मंडल कमीशन का, जिसमें आप देखें मान्यवर कांशीराम साहेब, शरद यादव साहेब, लालू प्रसाद यादव हैं, मुलायम सिंह यादव हैं, एक पूरा का पूरा सामाजिक न्याय की लड़ाई भी लड़ रहे थे कि मंडल कमीशन लागू करो वरना दिल्ली खाली करो।
हम्म।
उस दौर में vp singh का जो कहें कि वो सामने क्योंकि सरकार में थे और पीछे से एक दबाव भी था, हमारे लोग भी समर्थन भी कर रहे थे, कई बार जिक्र बहन जी ने भी किया इस बात का कि भारत रत्न मिला क्योंकि हम लोगों ने दबाव डाला, मंडल कमीशन लागू हुआ क्योंकि हम लोगों ने दबाव डाला।
बिल्कुल दबाव था।
तो उस समय vp singh को आप कैसे देख रहे हैं सामाजिक न्याय की लड़ाई में, कि वो दबाव में हैं या उनकी अपने अंदर से भी सामाजिक न्याय के प्रति उनका रुझान है कि नहीं यार इस देश में जितनी नाइंसाफी हुई है उस पर भी कुछ कहें कि रेमेडी होनी चाहिए, कुछ उपचार होना चाहिए उसका?
देखिए, आपके सवाल का एक पक्ष तो बहुत जरूरी है। दबाव था vp singh पर, वो दबाव सामाजिक न्याय के लोगों का था, समाजवादी लोगों का था।
हम्म। हम्म।
1980 के आसपास ये रिपोर्ट टेबल हो चुकी थी और राजीव गांधी ने, चूंकि हम दौर ऐसा है कई बार हम तो गांधी के पक्ष में खड़े हो लेते हैं, नेहरू के पक्ष में खड़े हो लेते हैं, क्योंकि भाई गोडसे के पक्ष, गोडसे को हराना है, गोडसे गोलवलकर को हराना है, इसलिए हमें इनका साथ खड़ा होना है, इसलिए हम राजीव गांधी के भी साथ कई जगह खड़े होते हैं।
हम्म। नहीं खड़े हो सकते, हाँ। हम्म।
लेकिन आलोचना हम भूल नहीं जाएंगे कि कीड़ों भरा डिब्बा क्यों मंडल कमीशन की रिपोर्ट को कहा गया।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म।
vp singh की सरकार बनी तो संसद में बार बार कांग्रेस की तरफ से उकसाया जाता था, अरे भाई तुम लोग कह रहे थे मंडल लागू करेंगे, मंडल कब करोगे, कब करोगे।
हम्म। कब करोगे?
कांग्रेस का ये स्टैंड था।
हम्म।
हालांकि कांग्रेस 2006 में मंडल पार्ट टू जिसे हम कहते हैं, वो भी एक ठाकुर नेता अर्जुन सिंह वो लागू करवाते हैं।
हम्म। अर्जुन सिंह ने हायर एजुकेशन में आरक्षण लागू किया।
और अर्जुन सिंह शिक्षा में आरक्षण, पूरा उच्च शिक्षा में आरक्षण ओबीसी का, और उसके लिए अर्जुन सिंह को गाली खानी पड़ी और अर्जुन सिंह का को करियर तबाह हो गया।
हम्म। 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 दो ठाकुर नेता जिन्होंने ओबीसी के लिए कुछ काम किया है, जो आज तक गालियां खा रहे हैं।
हाँ, गालियां खा रहे हैं और उनको ठाकुर कभी अपना नेता नहीं मानते।
हम्म।
ओबीसी कम से कम अपने थोड़ा इनको तो जगह देना चाहिए, मैं तो इसके पक्ष में हूं।
हम्म। बिल्कुल।
अर्जुन सिंह ने जितनी लॉबिंग की थी ना, लोगों को कन्विंस किया था।
हम्म।
अब ये हम बिल्कुल नहीं कह रहे कि सारा श्रेय vp singh और अर्जुन सिंह का था, क्योंकि असल लड़ाई तो सामाजिक न्याय के लोग लड़ रहे थे ना।
हम्म। हमारे लोग लड़ रहे थे साथ में ना। हम्म।
डीएमके ने उन्नीस सौ तिरासी चौरासी के आसपास जब इंदिरा गांधी जी थीं देश की प्रधानमंत्री, तमिलनाडु में बंद किया और मुझे जहां तक याद आ रहा है, मे बी आई रॉन्ग, तीन महीने का बंद, बंद था मंडल लागू करने के लिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसके बाद दिल्ली में इंदिरा गांधी जी के घर के सामने वो अनशन पर बैठना चाह रहे थे, गिरफ्तार करवाया गया, डीएमके की रोल।
हम्म।
उसके बाद उत्तर भारत में मान्यवर कांशीराम की भूमिका, समाजवादी नेताओं शरद यादव, रामविलास पासवान, मुलायम सिंह यादव, इन सब की भूमिका थी, और मधु दंडवते से लेकर के तमाम लोग।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन उसमें होता यह है ये दबाव तब काम करता है जब आपके लोग वहां सत्ता में हो, वरना 27 कैबिनेट मिनिस्टर ओबीसी के बना के भी राम मंदिर ही बनवाया जाएगा, मस्जिद के नीचे से मंदिर ही खोजा जाएगा।
हम्म। हाँ। हम्म।
ये भी होता है। मोदी जैसा नाम तो खैर क्या ही लेना, लेकिन फिर भी देश का प्रधानमंत्री बनने के बाद भले ही आप कहते रहिए कि मैं ओबीसी माँ का बेटा हूं, लेकिन mandal commission का नाम कभी जीवन में मत लीजिए।
हम्म। हम्म। बिल्कुल, आज तक नहीं बोला।
आप ओबीसी के हैं तो कम से कम मंडल की, अर्जुन सिंह ने एक लागू की, एक vp singh ने लागू की, अड़तीस बची हुई है ना, अरे दो चार कर दो, ये नहीं कर।
हम्म। हम्म, एक दो तो लागू कर दो। हम्म, और प्रचंड बहुमत की सरकार गिरेगी भी नहीं vp singh की तरह।
आप तो सारे वो काम कर रहे हैं जो अब तक भारत में नहीं हुआ।
हाँ। हम्म।
370 हटा रहे हो, ट्रिपल तलाक हटा रहे हो, पहली राष्ट्रपति महिला आदिवासी बना रहे हो, दलित को ये दे रहे हो, वो दे रहे हो।
हम्म।
अरे भाई ये सब कौन मांग रहा है?
हम्म।
जैसे किसान बिल नहीं मांग रहे थे उनका सुधार करने चले गए, नौजवान कह रहे नौकरी परमानेंट दो, कह रहे हो नहीं चार साल की देंगे, ये सब कोई मांग नहीं रहा।
<laughs> हम्म।
तो ओबीसी अगर हो तो ओबीसी तो मांग तो ये रहा शिक्षा, रोजगार, अपना हक, प्रमोशन में रिजर्वेशन, प्राइवेट सेक्टर में रिजर्वेशन, जमीन सुधार, भूमि सुधार, शिक्षा सुधार, ये सब तो कुछ करोगे नहीं।
हम्म। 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 हम्म।
अब उस पूरे विमर्श में देखिए अर्जुन सिंह ने किया, vp singh ने किया, तो इन दोनों को तो उनको उनके लोगों ने कभी माना नहीं, हमें मानना चाहिए।
हम्म।
लेकिन हमें यह जानना चाहिए कि उसके पीछे जो दबाव था वो इन ताकतों का था।
हम्म।
सैकड़ों रैलियां और उस रैलियों के पीछे ताकत से खड़े होना, vp singh साहब आप लागू करो, हम हैं,
हम्म, वो तस्वीरें हैं जिसमें आप देखेंगे सब लोग साथ खड़े हुए हैं।
सारे लोग खड़े हैं, मान्यवर कांशीराम है, रामविलास पासवान है, शरद यादव हैं, लालू प्रसाद यादव हैं, सारे लोग खड़े हुए हैं, हरियाणा के लोक दल के लोग हैं, और तमाम जनता दल परिवार पूरा जो था, समाजवादी परिवार।
हम्म। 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 हम्म।
दो बातें हैं मोटी मोटी, हमें चाहिए इज्जत रोटी, मिटे गरीबी और अमीरी, मिटे चाकरी और मजबूरी।
हम्म।
ये नारा जो समाजवाद का नारा था, जो जमीन को जोते बोए वो जमीन का मालिक होए, राष्ट्रपति हो या भंगी की संतान, सबको शिक्षा एक समान।
हम्म।
ये जो समाजवादी आंदोलन था, रोटी दवाई कमाई पढ़ाई सिंचाई, वो जो नारा था, जो लोहिया की विरासत थी, जो मान्यवर कांशीराम की विरासत थी, वो vp singh के पीछे ताकत बनकर खड़ी थी।
हम्म। हम्म। हम्म।
एक बात। लेकिन हाँ, vp singh को अगर ये बात समझ में आती, vp singh की सरकार तो मंडल लागू करने के बाद भी नहीं बची, तो अगर जाना ही था और vp singh के जहन में कोई सामाजिक न्याय न होता तो वो ये काम करके कभी ना जाते।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
इसलिए मुझे ऐसा लगता है कि न्याय ये कहता है, न्याय का दर्शन ये कहता है, जो जितना क्षमता और जितना, जितना भूमिका रखता है उसे उतना श्रेय देना चाहिए।
हम्म। हम्म। बिल्कुल, उस बात का श्रेय मिलना चाहिए। हम्म।
हाँ, और जो हमारे लोगों ने कहा उसका आंदोलन, मान्यवर कांशीराम, दलितों के बीच कहा जाता है कि दलितों के नेता हैं, सवर्ण लोग भी चाहते हैं कांशीराम को।
हम्म। हम्म। हम्म।
हमारे हमारे एनएफएस तिवारी जी हैं जो, वो किताब लिखते हैं।
दलितों का नेता। बद्री नारायण तिवारी।
<laughs> वो किताब लिख लें कि मान्यवर कांशीराम दलितों का मसीहा।
हाँ हाँ दलितों का मसला।
अरे नहीं भाई, बामसेफ बनाया, पहला संगठन बनाया, वो भी सबका था, वंचित शोषित नब्बे परसेंट लोगों का।
हम्म हम्म बिल्कुल S C S T OBC minority सब लोग मिलके।
minority, अरे भाई नब्बे परसेंट कमेरा लोग थे, वो दलित के नहीं थे।
हम्म हम्म हम्म
डॉक्टर अंबेडकर केवल दलित के नहीं है, जैसे डॉक्टर लोहिया या फूले, फूले केवल ओबीसी के नहीं है, पेरियार केवल ओबीसी के नहीं है।
हम्म हम्म
अभी शाहू जी की बात होने वाली है, कल है शाहू जी का वो।
हम्म
अब शाहू जी केवल स्त्रियों की बात कर रहे हैं, वो सबकी बात कर रहे हैं।
हम्म
इसलिए ये जो चाल है ना, उसने बदनाम किया और हमारी लड़ाई को अपमानित किया।
हम्म हम्म
और ईडब्ल्यूएस पे आपने जो पूछा है, अरे साहब, सवर्ण आरक्षण बिना किसी आंदोलन के, बिना किसी लड़ाई के, बिना किसी संवैधानिक प्रावधान के, बिना संसद में खुल करके बहस किए, बिना सेलेक्ट कमेटी को दिए, केवल सवर्णों को खुश करने के लिए दिया गया है ओबीसी प्रधानमंत्री द्वारा और तमाम बड़े लोगों द्वारा।
हम्म हम्म बिल्कुल। हम्म हम्म
शायद अगर मैं गलत नहीं हूं तो शायद उस समय दलित ही राष्ट्रपति थे, या हो सकता है प्रणब मुखर्जी हूं, मैं कंफर्म नहीं हूं।
हम्म
लेकिन ये सारा कौन कर रहा था?
हम्म
ये ये वो लोग नहीं है जिनके जिनके सामने अंबेडकर ना होते तो मैं भारत का प्रधानमंत्री ना होता, और हो गया तो मैं अंबेडकर के सपनों का भारत कभी बनने नहीं दूंगा, मैं तो फकीर हूं, झोला लेके चल दूंगा।
हम्म हम्म
नहीं साहब, ये सामाजिक न्याय नहीं है। एक दलित को राष्ट्रपति बना दो, एक महिला आदिवासी को राष्ट्रपति बना दो, ये कदम का हम विरोध नहीं करेंगे।
हम्म
बना रहे हो आदिवासी, बहुत अच्छी बात है, पचहत्तर साल में नहीं बनी, बहुत बढ़िया किया, डिजर्व करते हैं हमारे लोग, बड़े हमारे लोग प्रधानमंत्री बने, हमारे लोग सुप्रीम कोर्ट के जज बने।
हम्म बिल्कुल डिजर्व करते हैं हमारे लोग। हम्म हम्म
एक कुम्हार, लोहार, बढ़ई, नाई, मोची, मल्ला, निषाद, पाल, गड़िया, अहिर, कोरबी, कोरी, सब जातियां जो है, ये तो श्रमजीवी, हाथ से श्रम करके देश बनाया तो देश चलाएंगे।
हम्म
और वो बात कही, इसलिए मैं कह रहा हूं।
हम्म
लेकिन इसके पीछे जो असली एजेंडा था वो तो vp singh ने लागू किया, वो तो अर्जुन सिंह ने लागू किया, और अभी केवल सांकेतिक रूप से लागू किया।
हम्म हम्म हम्म
जहां उनका एजेंडा लागू हो रहा था वो तो तुम सरकारी चीजें बेच दिए, सरकारी नौकरी बेच दिए, सरकारी शिक्षा बेच दिए, गया मंडल पार्ट वन, मंडल पार्ट टू दोनों खत्म, और मंडल पे कमंडल हावी हो गया है।
<laughs> हम्म दोनों खत्म। हम्म
इसलिए आज के नौजवानों को हम vp singh को याद करते हुए एक बात कह रहे हैं, लड़ाई बहुत गंभीर लड़ी गई थी, सड़कों पर लहू बहे थे, लोगों ने कुर्बानियां दी थी।
हम्म
मंडल की लड़ाई केवल ओबीसी ने नहीं लड़ी थी, दलितों सबने, बहुजनों ने मिलकर लड़ी थी।
हम्म
और जितने लोग लाठी खाए, जेल गए, मंडल रथ लेकर के शरद यादव निकले थे।
हम्म
शरद यादव को कहाँ का हश्र, ठीक है हम बहुत सारी आलोचनाएं करते हैं, लेकिन रामविलास पासवान क्या बोला था, अरे तुम्हारे राम कोई और होंगे, मैं रामविलास पासवान, नीचे धरती ऊपर आसमान, रामविलास पासवान।
हम्म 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 हम्म
हम उतना श्रेय तो उनको देंगे जो रामविलास पासवान का श्रेय है, जो शरद यादव का श्रेय है, आलोचना के साथ जैसे हम vp singh को उनका श्रेय देते हैं, लेकिन उनको श्रेय कभी नहीं देंगे जो जाति के तो आपके थे, बने मंत्री उनकी तरफ गए आरएसएस की शाखाओं में, लेकिन मंडल पर कभी बात नहीं करते।
बिल्कुल। हम्म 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 कभी बात नहीं करता।
ये हमारी चिंता है।
ये हमारी चिंताएं हैं। मैं आखिरी सवाल लूंगा, बड़ी दिलचस्प चर्चा चल रही है और कुछ आप अपनी तरफ से ऐड करना चाहें।
खासकर ठाकुर जाति, क्षत्रिय जो कौम है, वो ऐसे प्रतीकों को अपना रही है जो इतिहास में उनके पुरानी ग्रंथ कहते हैं कि उन्होंने उनका सफाया कर दिया। मैं सीधा नाम ले रहा हूँ परशुराम, ब्राह्मणों के वो एक देवता की तरह उनको प्रोजेक्ट करते हैं और वो दावा है कि 21 बार इस धरती को क्षत्रियों से मुक्त कर दिया, ठाकुरों को मतलब तबाह कर दिया, वो कह रहे हैं। और उनके साथ तो उनकी हमदर्दी है, उनके साथ में वो दिखते भी हैं प्रतीक के तौर पे भी, लेकिन जो उनके मसीहा जो लोग रहे, अर्जुन सिंह जैसे, मधु दंडवते साहब जिन्होंने ट्रेन में कुशन वाली सीटें हमारे लिए दी, <laughs> और जो वीपी मंडल, vp singh साहब जो हैं, तो ऐसे लोगों को ना अपना के वो ऐसे हिंसक लोगों की तरफ जा रहे हैं, उनको समझाएंगे कि भाई अपने नायकों को पहचानो, उस एजेंडे में मत फंसो।
हम्म। V P Singh. अब आपके सवाल को थोड़ा और आसान कर दें।
हम्म।
vp singh अर्जुन सिंह को ठाकुरों ने अपना नहीं माना, और ईडब्ल्यूएस में कितने ठाकुर को नौकरी मिल रही है?
हम्म। हाँ। <laughs>
सारा ईडब्ल्यूएस में तो मुखस से जाए तो वही वाले लोग आ रहे हैं, लेकिन वो आपस में बहुत चालाकी से लड़ते हैं।
बिल्कुल। हम्म।
आ, मैं कहना ये चाह रहा हूं कि अगर जाति महत्वपूर्ण है और जाति आप मानते भी हैं, आप प्रैक्टिस करते हैं, भाई आप सारे लोग ऊपर बैठे हुए हो, आपका एक कल्चरल नैरेटिव भी है, कल्चरल नेक्सस है, कल्चरल लीगेसी है, कल्चरल हेजमनी है, और वो जो सारी कुछ एक अपने आप रिश्ता जोड़ लेती है।
हम्म। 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 हम्म।
एक व्यक्ति दूसरे कहता है अरे बाबू साहब तो अद्भुत कवि हैं, तो दूसरा कहता है बाबू साहब जैसी कविताएं कोई लिखता नहीं, और दोनों मिलकर तीसरे को कवि बना दिए, और पता नहीं वो क्या लिखते हैं ये पता नहीं।
हम्म। <laughs> हम्म।
ऐसे ही अरे क्या प्रोफेसर है, इनके चेहरे से तो नूर झलकता है, सब तारीफ करके, ये कल्चरल रिश्तेदारी है।
हम्म। हम्म।
इसलिए एक बार सोचना चाहिए उन लोगों को, आपके सांस्कृतिक विमर्श में आपका अपमान करने वाले लोग वो आपके खिलाफ खड़े हैं, फिर भी आप उनके साथ खड़े हैं।
हम्म। हम्म।
तो मैं मैं आप आप लोगों में झगड़ा नहीं लगवा रहा हूं, आप लोग नहीं करेंगे झगड़ा, आप चालाक लोग हैं, लेकिन एक बार सोचने के लिए कह तो रहा हूं भाई।
हम्म। हाँ। <laughs> सोचना तो चाहिए राजपूतों को। हम्म।
अरे ईडब्ल्यू एस में मान लीजिए सौ नौकरी मिली, सौ नौकरी मिली, अब जनगणना, जाति जनगणना तो कराएंगे नहीं ये सारे लोग, करा भी देंगे तो पता नहीं उसका डेटा कितना वैलिड होगा ये पता नहीं है, करवाना चाहिए।
हम्म। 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 हम्म।
पता चल जाए कि तीन परसेंट ब्राह्मण थे, पाँच परसेंट ठाकुर थे, तीन चार परसेंट वैश्य थे, भूमिहार थे, मान लो कुल बारह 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 तेरह परसेंट आप लोग हो रहे हो।
हम्म। हम्म। हम्म।
एक बार सौ लोग अगर ईडब्ल्यूएस में नौकरी पाए तो उस रेशियो में जरा बताओ ना कि कितने ठाकुर हुए।
लिस्ट है, लिस्ट है सामने, लेटरल एंट्री में देखिए आप, सारे ब्राह्मण हैं, आप ठाकुर कहाँ हैं उसमें जब नई नौकरियां मिली, कुलपति में आप लोग गायब है ना, सेना के अधिकारियों में आप लोग गायब, और दिलीप मंडल साहब ने तो बाकायदा डिटेल पिछले दिनों दी थी कि आप तो भैया खामखा जो है ना वो पिछलग्गू बने हुए हैं।
सारे ब्राह्मण हैं भाई। हाँ गायब है। हाँ भाई, बारह बरस ले कुकुर जियो और सोलह बरस ले जिए सियार, बरिस अठारह छत्री जिए, आगे जीवन को धिक्कार, और ले लिया अठारह साल में तलवार वार लेके भांज के खत्म।
हाँ। हम्म। हाँ।
और वो वो सौ साल, क्योंकि पच्चीस पच्चीस का तो चार आश्रम बना हुआ है, ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ और संन्यास।
<laughs> सौ साल। हम्म।
सौ साल तो उनको जीना था।
हम्म।
वो आपको क्या लिखा, बरस अठारह छत्री जिए आगे जीवन को धिक्कार, और आप लेके तलवार खड़े हो गए।
हम्म। लड़ मरो कट मरो।
यही सबके साथ हुआ।
हाँ।
तो एक बार जरा vp singh को पढ़ो भाई, एक बार जरा अपने लोगों को जानो, और आन बान शान के नाम पर झूठी कुर्बानी दिला करके सबसे ज़्यादा मलाई कौन खाया?
हम्म। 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 लड़े आपके लोग, मरे आपके लोग, शहीद आपके लोग हुए और मौज किसी और ने करी।
आपके लोग। मलाई मोक्ष, हाँ, क्योंकि वो तो सबका राजा था, क्योंकि वो देवता के अवतार है ना, भूदेव हैं वो, वो धरती पर उनके अवतार हैं, इसलिए वो तो।
हम्म। हम्म। <laughs> हम्म।
और आपके लोग उनका परशुराम का फरसा पकड़ रहे हैं, तो ये पकड़ रहे हैं, और चालाकी से आप लोग लड़ते नहीं हो, इसका मतलब ये नहीं कि आप में गुस्सा नहीं है।
हम्म।
और हम ये भी नहीं करें जाओ लड़ो, वो मत करो, लेकिन अपना हिस्सा हिस्सा तो मांग लो यार।
हम्म। हम्म। समझो। हम्म।
तुम्हारे लिए ईडब्ल्यूएस आया है, बारह तेरह परसेंट तुम्हारी आबादी है, दस परसेंट आरक्षण मिल गया, पाँच परसेंट तुम हो अगर, तो पाँच परसेंट होने तो चाहिए।
हम्म। हम्म। होने तो चाहिए।
दस में पाँच तो ठाकुर हो, दस में पाँच ईडब्ल्यूएस हर जगह ठाकुर होने चाहिए, वो नहीं मिलेंगे।
हाँ। <laughs> हम्म।
और vp singh को गाली देते हो।
हम्म।
vp singh ने तो ओबीसी को अलग से दिया। अच्छा, जब ओबीसी को नहीं मिलता था तब तुम्हारे कितने कुलपति थे, तब तुम्हारे कितने ब्यूरोक्रेट थे, तब तुम्हारे कितने लोग थे?
हम्म।
क्योंकि विद्या का अधिकार किसके पास था? पढ़ के कौन दिमाग से सबको नचा रहा था?
हम्म।
कल्चरल हेजमनी ये होती है। और इसलिए मैं कह रहा हूँ vp singh को याद करते हुए, बहुत नुकसान किया गया है ऐसे लोगों का जिन्हें विलन बना दिया गया, जिन्हें कोई याद नहीं करता।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। हम्म।
हम कह रहे हैं कि हम vp singh हमारे नायक हैं भाई, खुलेआम कहते हैं।
बिल्कुल, जो सामाजिक न्याय की लड़ाई में साथ था, जिसने हिम्मत दिखाई, हमारे लिए वो नायक है।
हाँ, मौका मिला तो उसने लागू किया, उसको मौका मिला, ठीक बात है, उसकी पृष्ठभूमि बनी थी, उसकी पृष्ठभूमि लोहिया, पेरियार, अंबेडकर से बनती है, फूले शाहू से बनती है, बहुत लंबी विरासत है।
बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म। हम्म। हम्म।
और उसकी पृष्ठभूमि समाजवादी आंदोलन और बहुजन आंदोलन से बनती है।
हम्म।
लेकिन फिर भी जब कलम की ताकत मिली तो उसने मुकद्दर बदल के लिख दिया। फिर तुम करते रहे कि राजा नहीं रंक है, देश का कलंक है।
हम्म।
कलंक तुम्हारे लिए था। एक आखिरी वाक्य, चूंकि vp singh पे बात हो रही है, बीपी मंडल साहब मुख्यमंत्री बने, क्योंकि vp singh भी मुख्यमंत्री थे उत्तर प्रदेश के, और उसके उसी उसके बहुत पहले की बात है, vp singh बीपी मंडल साहब बिहार के मुख्यमंत्री बने।
जी। हम्म।
गंगा में तेल रिस गया तो आग लग गई, तो उस समय चूंकि परिवहन होता था तो उससे वो आग लग गई।
हम्म। आग लग गई थी। हम्म।
विधानसभा में खड़े होकर विवेकानंद झा नाम के एक व्यक्ति ने सदन में खड़े होकर के कहा कि जब एक शूद्र, ध्यान से समझिएगा, मंडल मंडल ओबीसी, ओबीसी को कहा जा रहा है शूद्र, ये हम नहीं कर रहे, वो कह रहे हैं।
हम्म। हम्म। वो कह रहे हैं।
जब एक शूद्र मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बैठेगा तो गंगा में नहीं आग लगेगी तो कहाँ लगेगी? बीपी मंडल साहब ने जवाब देते हुए खड़ा होकर कहा कि देखो, गंगा में आग तो तेल रिसने से लगी है, ये तो हम जानते हैं, लेकिन ये जो तुम्हारे सीने में आग लगी है इसको भी हम समझ और जान रहे हैं, इसको हमें भी और भड़काना है।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसलिए लाल किले की प्राचीर से vp singh ने कहा था, हमने इस देश का व्याकरण बदल दिया है।
व्याकरण बदल।
सात तारीख को घोषणा, नौ तारीख को उसका जो है ड्राफ्ट रेगुलेशन बनता है, ग्यारह तारीख को वो लागू होता है, और उसके बाद लाल किले की प्राचीर से vp singh कहते हैं कि हमने इस देश की आधी आबादी के नौजवानों को हक दिया है, और उस हक को आज भी मैं बहुत ईमानदारी से कबूल करता हूं कि अगर भारत का संविधान और मंडल कमीशन ना होता तो मैं आज यहाँ नहीं होता।
हम्म। हम्म। हम्म।
मेरे जैसे अनगिनत लोगों को मौका मिला, जो मौका अपर कास्ट के लोगों ने मेरिट के नाम पर छीना था।
हम्म।
हमने कोई मेरिट से कंप्रोमाइज नहीं किया है, क्योंकि आज भी ओबीसी ईडब्ल्यूएस सुदामा आरक्षण लागू होने के बाद ओबीसी से नीचे मेरिट जा रही है उन लोगों की जो मेरिट की दुहाई देकर मंडल को गाली दे रहे थे, कह रहे थे मेरिट कंप्रोमाइज हो जाएगा।
हम्म। हम्म।
एम्स में कह रहे थे कि यहाँ पर सुपर स्पेशलिटी जोन है, यहाँ आरक्षण नहीं लागू होना चाहिए, और ईडब्ल्यूएस की मेरिट जा रही है ओबीसी से नीचे, ईडब्ल्यूएस की मेरिट जा रही है एससी से नीचे।
हम्म। हम्म।
अरे नालायकों, तुम तो हमसे मेरिट में इतने कमजोर थे, इसका मतलब यूआर में तुम नाहक पचास परसेंट आरक्षण लिए हुए थे।
<laughs>
इसलिए कोई मेरिट नहीं, कोई धोखा नहीं।
हम्म।
देश मजबूत हुआ, vp singh ने मजबूत किया। भारत के संविधान लागू होने के बाद एकमात्र घटना है मंडल कमीशन का लागू होना, जिसने भारत को बदल कर रख दिया।
हम्म। हम्म।
इस भारत को, आजाद भारत को अगर दो हिस्सों में पढ़ा जाएगा तो मंडल के पूर्व का भारत अलग होगा, मंडल के बाद का भारत अलग होगा।
हम्म। अलग होगा।
इसका काम किया vp singh ने, इसलिए वो रंक नहीं, वो फकीर है, और वही वाकई देश की तकदीर बदला। लेकिन आज के लोग जो खुद को ओबीसी कहने का दावा करते हैं, मस्जिद के नीचे से मंदिर खोजेंगे, ओबीसी कैबिनेट बनाएंगे, ओबीसी ये बनाएंगे, एससी वो बनाएंगे, और आपकी सरकारी नौकरी को बेच करके मंडल को खत्म करने की राजनीति कर चुके हैं।
हम्म। हम्म।
इसलिए हम ऐसे मुहाने पर खड़े हैं कि जब प्रधानमंत्री ओबीसी नहीं था, vp singh ओबीसी नहीं थे और मंडल लागू किया, आज इस देश का प्रधानमंत्री कहता है कि मैं ओबीसी हूं और वो मंडल को खत्म कर चुका है और कमंडल लागू कर रहा है।
हम्म। हम्म। कमंडल
इसलिए हम vp singh को सैल्यूट करते हैं और सामाजिक न्याय की लड़ाई को जारी रखने की कोशिश करेंगे।
बिल्कुल, और बहुत दिलचस्प चर्चा रही और आपने बहुत शानदार तरीके से समझाया भी कि किस तरह उनकी अहमियत है। और बिल्कुल सही बात है कि जब हम भारत के इतिहास को याद करेंगे तो पोस्ट मंडल दौर की जब बात होगी तो vp singh के बिना वो इतिहास पूरा नहीं होता है। और एक सामाजिक न्याय के ऐसे योद्धा जिन्होंने अपनी जिन जितनी उनके अंदर काबिलियत थी, जितनी उनके पास शक्ति थी, उन्होंने उसका इस्तेमाल किया, सही दिशा में इस्तेमाल किया और आप जैसे जाने कितने लोगों की तकदीर उन्होंने बदली, तो उनको ज़रूर उनको याद किया जाना चाहिए।
बिल्कुल,
हम भी उन्हें नमन करते हैं और आप सब भी उनके बारे में क्या सोचते हैं, क्या राय रखते हैं, वो कमेंट में ज़रूर लिखें। ये बातचीत आपको कैसी लगी, क्या ऐसे डिस्कशन और होने चाहिए, कुछ आपके टॉपिक हों, आप किसी बारे में चाहते हो कि मैं डॉक्टर साहब से बात करूं तो उसके बारे में भी लिखें। और आपसे अपील है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मेरा नाम सुमित चौहान है और इस वीडियो स्टोरी में मेरी मदद कर रहे हैं मेरे सहयोगी मोहित। अगले किसी वीडियो में मुलाकात होगी दोस्तों, तब तक आप देखते रहिए द न्यूज़ बीक।
शुक्रिया।